हेलो एवरीवन, आंगनबाड़ी से जुड़े सभी मुद्दों पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूं कि आंगनबाड़ी सेविका के पद पर कार्य करने के लिए यदि हम लोगों को फॉर्म अप्लाई करने का मौका मिले तो उसकी आयु सीमा क्या है और हमारा कार्यकाल पूरा हो जा रहा है तो रिटायरमेंट की आयु सीमा क्या है। अभी भी आज के डेट में भी बहुत सारी बहनें इस बात को लेकर के कंफ्यूज हैं कि आयु सीमा का निर्धारण ऑफिशियल लेटर के साथ क्या है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को ऑफिशियल लेटर के माध्यम से आयु सीमा का निर्धारण बताऊंगी। सबसे पहले आप लोग देख लीजिए कि इसके प्रेषक आप लोग देखिए कि प्रेषक कौन है। देखिए, निदेशक आईसीडीएस बिहार पटना सेवा में सभी प्रमंडलीय आयुक्त जिला पदाधिकारी। विषय बाल विकास परियोजना अंतर्गत आंगनबाड़ी सेविका या सहायिका के कार्य करने की अधिकतम उम्र सीमा निर्धारण के संबंध में। ठीक है, इसमें जो है कि अधिकतम उम्र सीमा निर्धारण कहा जा रहा है, लेकिन मैं इसमें आप लोगों को न्यूनतम और अधिकतम दोनों जानकारी दूंगी। देखिए महाशय, उपयुक्त विषय के संबंध में निर्देशानुसार कहना है कि बाल विकास परियोजना अंतर्गत आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के कार्य करने की अधिकतम उम्र सीमा निर्धारण सभी विभागीय पत्रांक 990 दिनांक 2016 द्वारा निर्गत आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका 2016 के कंडिका 3 में समन्वयक विचार उपरांत निम्न रूपण संशोधित किया जाना है। कंडिका तीन तीन में ही जो है कंडिका 990 का जो पत्रांक है उसके कंडिका 3 में जो है कि इसमें बताया गया। इसमें दो मुद्दों पर बताया गया, एक है पूर्व का प्रावधान, एक है वर्तमान का प्रावधान। ठीक है, तो इस कंडिका को दो हिस्सों में बांटा गया है। सबसे पहले देखते हैं पूर्व का प्रावधान, दूसरा देखते हैं हम लोग यहाँ पर जो है वर्तमान का प्रावधान। तो पूर्व का प्रावधान क्या है सबसे पहले वो नोट कर लेते हैं। देखिए, इसे कंडिका 3 में दर्शाया गया है और क्या दर्शाया गया है कि सेविका सहायिका के उम्र आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन हेतु रिक्ति के प्रकाशन की तिथि को उनकी उम्र न्यूनतम 18 वर्ष तथा अधिकतम 40 वर्ष होनी चाहिए। रिक्ति का प्रकाशन यानी कि मान लीजिए 1 अप्रैल 2024 को आपके जो है वार्ड में रिक्ति आई है तो 1 अप्रैल 2024 को आपकी उम्र 18 वर्ष हो जानी चाहिए। यदि एक भी दिन कम होगा तो आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। रिक्ति के प्रकाशन की तिथि मायने रखती है। ये नहीं कि आप जो है कि 1 अप्रैल के बाद आप 2 अप्रैल, 3 अप्रैल, 4 को भर रहे हैं तब तक आपकी उम्र कंप्लीट हो गई, तो ऐसा नहीं होता है। जिस दिन रिक्ति आई उस रिक्ति के प्रकाशन की तिथि को आपकी उम्र 18 वर्ष हो जानी चाहिए न्यूनतम, और अधिकतम कितनी उम्र होनी चाहिए वह भी देख लीजिए। यहाँ पे जो है अधिकतम आयु वर्ष 40 वर्ष होनी चाहिए। यदि आप 1 अप्रैल को अगर 40 वर्ष में एक दिन भी आपकी आयु कम है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन 1 अप्रैल 2024 को अगर आपकी आयु 40 वर्ष से एक भी दिन ज़्यादा हो गई है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। मैं 1 अप्रैल सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए बोल रही हूँ, आप अपने वार्ड में देखिएगा कि किस तारीख को रिक्ति आई है, उस तारीख को आपकी उम्र की निर्धारण में जो है कि न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष, अधिकतम आयु सीमा 40 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद देखिए, इसके अतिरिक्त चयनित आंगनबाड़ी सेविका अधिकतम अट्ठारह सॉरी अधिकतम 60 वर्ष की उम्र तक कार्य कर सकेंगी। इसके पश्चात वह स्वतः सेवा मुक्त हो जाएंगी। यानी कि हमने यदि 40 वर्ष के आयु में सेविका का पद ज्वाइन किया, 20 वर्ष के बाद जब हमारी आयु 60 वर्ष की हो जाएगी तो हम स्वतः रिटायर हो जाएंगे। ठीक है, तो ये हो गई हम लोगों की पूर्व की प्रावधान। और अब हम अभी का प्रावधान देखते हैं। इसमें मैं आप लोगों को दोनों बताऊंगी, सेविका सहायिका के न्यूनतम और अधिकतम दोनों आयु सीमा। देखिए, वर्तमान का प्रावधान है, इसे अभी भी आज के डेट में 2024 तक यही मान्य है। यदि मई, जून, जुलाई जब भी आपके यहाँ वैकेंसी आती है तो यही नियम लागू होगा। नियम क्या है देखते हैं। सेविका सहायिका के लिए उम्र आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन हेतु रिक्ति के प्रकाशन की तिथि में उनकी न्यूनतम वर्ष उम्र की 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम 40 वर्ष होनी चाहिए, जिसका मूल प्रमाण पत्र उनके द्वारा आम सभा में भी उपलब्ध कराया जाएगा। इसके अतिरिक्त चयनित आंगनबाड़ी सेविका अधिकतम 65 वर्ष की उम्र तक कार्य कर सकेगी। इसके पश्चात वह स्वतः चयन मुक्त हो जाएगी। इसमें 5 वर्ष आयु बढ़ाई गई। आप लोगों को पता है कि 2016 में आंगनबाड़ी संघों ने जो हड़ताल किया था उसमें मांग की गई थी, उसके पश्चात जो है 5 वर्ष आयु की सीमा बढ़ा दी गई है। यानी कि अब जो सेविका पहले 60 वर्ष की आयु में रिटायर होती थी, अब वह 65 वर्ष की आयु में रिटायर होगी। तो उम्मीद है जो भी सेविका रिटायरमेंट के कगार पे हैं उन्हें भी यह बात पता चल चुकी होगी कि उनकी रिटायरमेंट कब होगी, और जो भी सेविका के या सहायिका के पद पर कार्यरत हैं या कार्य करना चाहती हैं उन सभी की सेविका सहायिका बहाली प्रक्रिया में उम्र सीमा निर्धारण की समस्याओं का समाधान हो चुका होगा। आंगनबाड़ी से जुड़ी इसी प्रकार की यूज़फुल और लेटेस्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक करें, इसे आंगनबाड़ी के व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्ते।